Good evening students. Good evening sir. God bless you all. और प्रीवियस क्लासेस में मैंने कंपनी के अभी तक जितने भी पार्ट्स थे सारे अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब पे, और 10 पार्ट मेरे यूट्यूब पे अपलोड हो गए हैं। आज जो मैं आपको करा रहा हूँ वो forfeiture of shares, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका एमसीक्यू भी शॉर्ट शॉर्ट बोर्ड में देखने के लिए मिलता है। सर forfeiture of shares क्या होता है? फॉरफीचर्स का मतलब होता है जब कंपनी को कॉल्स, कंपनी जब कॉल मांगती है या अलॉटमेंट पे पैसा मांगती है तो कुछ शेयर होल्डर ऐसे होते हैं जो कॉल्स पे या अलॉटमेंट पे पैसा नहीं देते हैं, तो जो पैसा कंपनी को नहीं मिला वो बन जाता है कॉल्स इन एरियर। जब कंपनी अलॉटमेंट करती है और कॉल्स करती है और उस पर पैसा नहीं मिलता है तो क्या बन जाता है? कॉल्स इन एरियर। अब जो कंपनी के पास पैसा आ गया तो कंपनी उन पैसे को क्या करती है? फॉरफिट कर देती है, उन शेयरों को फॉरफिटेड करती है, यानी कि उन शेयरों का अमाउंट कैंसिल कर देती है जिनको शेयर अलॉट किए गए थे। तो वो जो पैसा कंपनी के पास आ गया तो कंपनी उस अमाउंट को क्या कर देती है? फॉरफिटेड करती है। बाद में इन शेयरों को री इशू कर दिया जाता है। Reissue at par, at premium, at discount, तीनों केसेस में आपको आगे वाली क्लासेस में, आने वाली क्लासेस में बताऊंगा। लेकिन जो आज का जो टॉपिक है मेरा वो है forfeited of shares. तो forfeited of share को समझते हैं एक लाइन में क्या कहना चाहते हैं। Forfeited of share means cancelling the shares allotted to the shareholders. Shares are cancelled for the non-payment of calls, call amount if the article of association of the company allow forfeiture. अगर कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये दिया गया है तो कंपनी शेयरों को क्या कर सकती है? फॉरफिट कर सकती है। अब सब फॉरफिटेड का मतलब तो समझ में आ गया होगा। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, एक बंदे के पास 1000 शेयर थे, उसने एप्लीकेशन के 3 रुपए दिए पर अलॉटमेंट और फाइनल कॉल के 7 रुपए नहीं दिए। टोटल शेयर 10 रुपए का था, 3 रुपए की एप्लीकेशन, 4 रुपए की अलॉटमेंट और 3 रुपए की फाइनल कॉल थी। उसने सिर्फ एप्लीकेशन पे पैसा दिया, बाकी नहीं दिया। तो उसने 1000 शेयरों के हिसाब से कितने पैसे दिए कंपनी को? 3000। तो वो 3000 कंपनी के पास आ गए, कंपनी ने उससे शेयर कैंसिल कर दिए। तो जब कंपनी शेयर कैंसिल करेगी तो वो अपने पैसे मांगेगा, तो पैसा नहीं देगी कंपनी, कंपनी उस पैसे को जब्त कर लेगी। तो वो अमाउंट हमारा फॉरफिटेड माना जाता है, यानी कि जो कंपनी पे आ गया है वही अमाउंट फॉरफिटेड होता है, और जो कंपनी पे नहीं आया वो क्या होता है? कॉल्स इन एरियर। समझ में आ रहा है? क्लियर हो गया? अब तुम्हारी देसी भाषा में समझाता हूँ। मान लेते हो तुमने मोबाइल लिया, और इसमें तो तुम बड़े एक्सपर्ट हो, ये तो तुम तुरंत समझ में आ जाएगा, एग्जाम्पल वन शॉट में समझ में आएगा। एक मोबाइल लिया, मोबाइल लिया आपने, और मोबाइल की कीमत है, अब मान लेते हैं एप्पल ही ले लो, 1,60,000 का मोबाइल खरीदा आपने एप्पल, और 60,000 आपने पेमेंट कर दी कंपनी को, किस्तों में लिया।
और उसके बाद की किस्तें आपने नहीं दी, तो कंपनी ने आपका मोबाइल जब्त कर लिया, मोबाइल भी कंपनी के पास पहुंच गया और जो पैसा आपने दिया था वो भी पैसा कंपनी ने फॉरफिट कर लिया, वो पैसा आपको वापस नहीं किया, उसी को हम फॉरफिट कहते हैं। ऐसी जब हम शेयर्स खरीदते हैं तो शेयर खरीदने पे जो भी अमाउंट हमने कंपनी को दिया, कंपनी ने उन शेयरों को कैंसिल कर दिया, अब वो शेयर मेरे पास नहीं है, ठीक है ना, वो कंपनी किसी और को इशू कर देगी, लेकिन जो पैसा कंपनी ने मेरे से ले लिया है, कंपनी उस पैसे को वापस नहीं कर रही है, उस पैसे को क्या कहते हैं? फॉरफिट। क्या कहते हैं? और जो नहीं मिला उसे क्या कहेंगे? कॉल्स इन एरियर। समझ में आ गई बात? जो नहीं आया वो कॉल्स इन एरियर, और जो आ गया वो क्या हुआ? फॉरफिटेड। इसी बीच में भुवन जोशी क्लास को डिस्टर्ब करते हुए, अब देखो ना मेरे को, मेरे को तो तुम कर रहे हो ना डिस्टर्ब, पता नहीं क्या लगे हुए तुम मोबाइल पर, मोबाइल ही दे रहे हो मेरे को मोबाइल, और तुम क्या लगे हुए आपस में। यहां ध्यान दो ना यार, जब कह रहा हूं ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये वीडियो मैं यहां से कहां से काटूंगा बताओ? कई बार क्या होता है मैं फ्लो में आगे बढ़ा देता हूँ और ये वीडियो एज इट इज पहुंच जाती है। ध्यान यहाँ रखो, पता नहीं कहाँ ध्यान है। एक वरुण छाबड़ा का भी देख रहा हूँ मैं ध्यान कहीं और, ए उसका अच्छे वंश चौहान का बैठा हुआ है यहाँ पे फिजिकली, दिमाग पता नहीं किसके ख्यालों में खोया हुआ, इसे भी ले आता कंचन के घर। चलिए स्टार्ट, पता नहीं एक डिस्टर्ब करोगे तो फिर ऐसे हो जाएगा, वापिस आ जाओ। अब ऐसे ही पहले चुप रहना पड़ेगा ना थोड़ी देर। हाँ, तो ये तो आपको समझ में आ गया कि कॉल इन एरियर क्या होता है और आपका शेयर फॉरफिटेड क्या होता है। शेयर फॉरफिटेड वन शॉट में कहा जाए, जो कंपनी के पास पैसा आ गया, कंपनी उस पैसे को क्या कर देती है? फॉरफिटेड, और जो नहीं आया वो क्या बन जाता है? कॉल्स इन एरियर। अब कंपनी जब शेयर इशू करती है तो दो तरीके से करती है, एक करती है इशूड एट पार और एक करती है इशूड एट प्रीमियम। तो, तो इशूड एट पार क्या होता है, अब ध्यान देखें, accounting entry for the forfeited of share issued at par. मान लेते हैं एक शेयर होल्डर में एक छोटा सा एक, एक छोटा क्वेश्चन बना देता हूं जिससे आपको ये सारी एंट्रीज क्लियर हो जाएंगी। मान लेते हैं एक शेयर होल्डर है, अ, यहाँ पे रोहन नाम का एक शेयर होल्डर है, उसके पास एक हजार शेयर्स हैं। Rohan hold one thousand shares, did not pay allotment and call. Company ने ऐसे शेयर को क्या कर दिया? Forfeited. His share were forfeited, his share were forfeited. अब देखें कि एप्लीकेशन पे कितना अमाउंट है, अलॉटमेंट पे कितना है और फाइनल कॉल पे कितना है। मान लेते हैं एप्लीकेशन पे तीन रुपए है, चार रुपए अलॉटमेंट के हैं और तीन रुपए फाइनल कॉल के हैं। टोटल अमाउंट कितना हो गया? दस।
तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बना दिया यहाँ पे। दस रुपए का थे, था शेयर, और रोहन ने जो होल्ड किए थे वन थाउजेंड शेयर, उसने अलॉटमेंट और कॉल्स पे पैसा नहीं दिया। कंपनी ने ऐसे शेयर को क्या कर दिया, फॉरफिटेड कर दिया। तो इसकी एंट्री कैसे करेंगे? अगर वो Share Issued At Par हुआ है, इशूड एट पार का मतलब है वो शेयर दस रुपए पे इशू किया गया है, तो दस रुपए पे इशू किया गया है, तो जब हमने शेयर इशू किया था तब उसकी सारी एंट्री हमने कर चुके हैं। ये उन एंट्रियों के बाद वाली एंट्रियां हैं, यानी कि शुरू की जो छह एंट्री आपने कर दी हैं ये उसके बाद वाली एंट्री है। तो जब आपने शेयर इशू किया था तो पूरे शेयर दस रुपए का था, तो शेयर कैपिटल हमारी दस रुपए से क्रेडिट हो रही थी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, शेयर दस रुपए से क्या हो जाएगा, डेबिट। यानी कि रोहन के पास कितने शेयर हैं, एक हजार, और एक शेयर की कीमत कितनी है, दस, तो यहाँ पे कितना अमाउंट आ जाएगा हमारा, दस हजार। समझ में आ गया यहाँ वाला अमाउंट। अलॉटमेंट पे कितना पैसा मांगा था रोहन से हमने, एक हजार शेयरों पे कितना मांगा था अलॉटमेंट पे, चार रुपए। कितना मांगा था, चार हजार। और कॉल्स पे यानी कि जो फाइनल कॉल है, to share final call, final call पे कितना मांगा हमने, एक हजार इंटू तीन, तीन हजार। इसने दिया कितना था, सिर्फ दिया एप्लीकेशन का ही तो पैसा दिया है, क्योंकि एप्लीकेशन पे तो पैसा देगा ही देगा ना, तभी तो शेयर अलॉट किए जाएंगे। तो एप्लीकेशन का पैसा कंपनी के पास आ चुका था, तो जो आ चुका है वो क्या हो गया, forfeited. तो कितना पैसा आ गया था कंपनी के पास, तीन हजार। समझ में आ गया? इसका मतलब ये वाला जो अमाउंट है वो है कॉल्स इन एरियर। ये क्या है हमारा, अगर क्वेश्चन में आपने कॉल्स इन एरियर अकाउंट खोला हुआ है तो यहाँ पे टू कॉल्स इन एरियर लिखना, और अगर क्वेश्चन, क्वेश्चन में कॉल्स इन एरियर अकाउंट नहीं खोला हुआ है तब आपको ये दोनों एंट्रियां पास करनी होगी। दोबारा समझाता हूँ, कई बार हम क्वेश्चन में कॉल्स इन एरियर अकाउंट खोल लेते हैं, तब हम एंट्री करते हैं share capital account debit to calls in arrear to share forfeited, ठीक है ना। अगर कॉल्स इन एरियर अकाउंट खोला जाता, अगर कॉल्स इन एरियर अकाउंट नहीं खोला है तब एंट्री क्या बनेगी, share capital account debit to share allotment to share final call to share forfeited account. Clear हो गया? अब इसने कंपनी ने कितने पैसे, कितने शेयर जब्त, एक हजार शेयर जब्त किए, कंपनी के पास पैसा कितना आया था, तीन हजार। ये तीन हजार कहाँ का आया, एप्लीकेशन का। अलॉटमेंट और कॉल्स पे तो पैसा दिया ही नहीं ना उसने। क्लियर है? अगर इन शेयरों को प्रीमियम पे इशू किया जाता, इस पे किया जाता प्रीमियम पे, तब हमारे दो केस बनते हैं, जब सिक्योरिटी प्रीमियम मिल जाए, जब सिक्योरिटी प्रीमियम ना मिले। नहीं मिलेगा मैं इसको यहीं पे समझा दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। मान लेते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम मिल गया, तो ध्यान रखना सिक्योरिटी प्रीमियम, एक चीज का ध्यान रखना है, सिक्योरिटी प्रीमियम कभी भी शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होता। शेयर प्रीमियम क्या होता है हमारा, सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होता। तो जब भी हमारा क्या होता है, जो सिक्योरिटी प्रीमियम मिल जाता है वो कभी forfeited नहीं होता, तो एसपीआर हमारा forfeited नहीं होता। उसमें ध्यान समझने वाली बात क्या है, मान लेते हैं ये शेयर हमने बारह रुपए पे इशू किया है, कितने पे किया है हमने, बारह रुपए पे किया है, शेयर यही है और और जो हमारा प्रीमियम का अमाउंट है वो मान लेते हैं छह रुपए का है, तो यहाँ पे चार प्लस दो कितना अमाउंट है, बारह, चार प्लस दो कितना हो गया, बारह। और रोहन के पास कितने शेयर हैं, एक हजार शेयर है, उसने अलॉटमेंट पे पैसा नहीं दिया है, उसने अलॉटमेंट पे पैसा नहीं दिया है। तो हम कैसे करेंगे, जब सिक्योरिटी प्रीमियम हमें मिल गया और जब सिक्योरिटी प्रीमियम हमें नहीं मिला, तो यहाँ पे ले लेते हैं कि अलॉटमेंट की डिड नॉट पे कॉल्स लिख देते हैं यहाँ पे खाली हम did not pay allotment and calls ले लेते हैं, allot did not pay allotment and calls, और, अ, यहाँ पे डिड नॉट पे कॉल्स ले लेते हैं। तो यहाँ पे अलॉटमेंट पे तो पैसा आ चुका है ना हमारे पास, ठीक है ना, वीडियो को पॉज करो। तो यहाँ देखें कैसे करेंगे accounting entry on the forfeited of share issued at premium. अगर हम देखो शेयर इशू किस पे किए गए थे, प्रीमियम पे किए गए थे, और हमें प्रीमियम मिल गया है या नहीं मिला है, क्योंकि रोहन ने कहां पे नहीं दिया पैसा, कॉल्स पे। इसका मतलब उसने एप्लीकेशन का भी पैसा पूरा दिया और अलॉटमेंट का भी पैसा पूरा दिया। इसका मतलब हमारे पास पैसा कितना आया, छह रुपए भी आ गया और तीन रुपए भी आया, लेकिन दो रुपए इसमें किसका है, प्रीमियम का। और ध्यान रखना है प्रीमियम कभी फॉरफिटेड नहीं होता, क्योंकि शेयर प्रीमियम, सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होता। तो यहां देखो शेयर कैपिटल कितने से डेबिट होगी, कितने शेयर है रोहन के पास, एक हजार शेयर है, और शेयर की कीमत कितनी है, दस, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे अमाउंट, दस हजार। समझ में आ गया। और फाइनल कॉल पे कितना पैसा नहीं दिया उसने, एक हजार शेयर पे कितना नहीं दिया, तीन, कितना नहीं दिया उसने, तीन हजार। तो दिया कितना उसने, जो दिया वो फॉरफिटेड हो जाएगा। तो दिया कितना है बताओ, यहाँ पे तीन रुपए एप्लीकेशन के दिए और चार रुपए किसके दिए उसने, अलॉटमेंट। प्रीमियम को फॉरफिटेड नहीं करते, तो प्रीमियम कितना अमाउंट दिया उसने, चार और तीन सात, तो एक हजार इंटू कितना हो जाएगा, सात, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, सात हजार। समझ में आ गया यहाँ तक, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो ये एक तो यह है जब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव हो जाता है, जब सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव हो जाता है तो हम सिक्योरिटी प्रीमियम को फॉरफिटेड नहीं कर सकते, क्योंकि वो शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होता। आई होप समझ में आ गया। ठीक है, जो ऑनलाइन व्यूअर्स है बेटा, आप वीडियो को पॉज करके फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, इसके बाद देखते हैं जब सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव ही ना हो, जब सिक्योरिटी प्रीमियम हमारे को रिसीव ही ना हो तो इसका मतलब नॉट रिसीव यहां पे आ जाएगा, जब सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा रिसीव नहीं होता है तो इस केस में क्या होगा, यहां पे did not pay allotment and calls होगा। क्या होगा, अलॉटमेंट एंड कॉल्स, उसने अलॉटमेंट और कॉल्स पे पैसा नहीं दिया। तो यहां पे आपको एक चीज का ध्यान रखना है, जब हमें सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं मिलता है तो सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा, S P R, security premium reserve account क्या हो जाएगा हमारा, डेबिट हो जाएगा। और कितने शेयर्स हैं, एक हजार शेयर पे एस पी आर कितना है, दो रुपए, तो यहाँ कितना जाएगा अमाउंट, दो हजार। ये समझ में आ गया सबको? और अलॉटमेंट पे एरियर कितना है बताओ, टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट, तो एक हजार शेयर्स पे इंटू चार रुपए के हिसाब से नहीं, छह रुपए है बेटा, अलॉटमेंट पे कितना अमाउंट है, छह रुपए, तो कितना रुपए नहीं मिला आपको, छह हजार। और फाइनल कॉल के कितने हमारे, एक हजार इंटू तीन कितना आ गया, तीन हजार। तो दिया कितना है उसने बताओ, केवल एप्लीकेशन का तो अमाउंट दिया है, एप्लीकेशन का अमाउंट दिया ना, तो एक हजार इंटू तीन कितना हो गया हमारा, तीन हजार। तो छह और तीन नौ और तीन कितना आ गया, बारह। आ गया समझ में? तो जब आपको एसपीआर नहीं मिलता तब आप ये वाली एंट्री करेंगे, जब मिल जाता है तो पहले वाला केस करेंगे। समझ में आ गया? अब एक क्वेश्चन कराते हैं, वहां पे आपको ये सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि किस तरह से करना है। बस ये क्वेश्चन है बेटा, अमाउंट चेंज होनी है, क्वेश्चन यही रहेगा आपका। अब ये रोहन की जगह मोहन हो जाएगा, मोहन की जगह सोहन हो जाएगा, एक हजार की जगह पांच सौ शेयर हो जाएंगे, क्वेश्चन यही रहेगा। तो करने का तरीका यही है, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट यही है जो मैंने अभी आपको कराया है। एक क्वेश्चन टी एस ग्रेवाल का भी करा देते हैं ताकि आपको और अच्छे डाउट्स क्लियर हो जाएं। ठीक है, फटाफट नोट कीजिए वीडियो को पॉज करके। हाँ, तो एक क्वेश्चन मैंने ये बनाया है, तो देखते हैं इसमें क्वेश्चन में क्या है। Z limited forfeited five thousand shares of Sambhav of rupees ten each on application दो रुपए, ऑन अलॉटमेंट पांच रुपए and balance on final call. Sambhav did not pay calls money, his share were forfeited, pass general entry. तो यहाँ पे जनरल एंट्री पास करने के लिए कह रहा है, तो इसका मतलब संभव ने पहली वाली एंट्री है तो हमने सारी कर ली है, सिर्फ forfeited वाली एंट्री हमें पास करनी है, यानी कि जो शुरुआत की जो एंट्रीज हैं वो कंपनी कर चुकी है। तो उन्होंने संभव को शेयर दिए थे पाँच हजार शेयर, संभव ने अलॉटमेंट पे पैसा दिया, एप्लीकेशन पे पैसा दिया, लेकिन फाइनल कॉल पे पैसा नहीं दिया। तो आप देखेंगे कि एप्लीकेशन पे कितना मांगा था कंपनी ने, एप्लीकेशन में मांगा था दो रुपये, अलॉटमेंट पे मांगा था कंपनी ने पाँच रुपये, और बैलेंस फाइनल कॉल की बात कर रहा है, बैलेंस जो है वो किस पे मांग रहा है कंपनी, फाइनल कॉल पे। फाइनल कॉल पे कितना होगा, पाँच और दो सात, दस रुपए का शेयर है तो कितने मांगेंगे यहाँ पे, तीन, तभी तो दस रुपये होगा। अब अगर हम जनरल एंट्री देखते हैं तो जनरल एंट्री बड़ा आसान है इसका करना। जनरल एंट्री में जो पास होगी सबसे पहले क्या एंट्री बनेगी, share capital account debit, ठीक है, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। कितने शेयर है संभव के पास? 5000 शेयर्स, और एक शेयर की कीमत कितनी है? 10, तो यहाँ पे कितना आएगा अमाउंट? 50,000। ठीक है, संभव ने कौन सा अमाउंट नहीं दिया? कॉल का। जब कॉल का अमाउंट नहीं दिया तो जो नहीं मिला उसको क्या कहेंगे? To share final call. Final call पे कितना अमाउंट देना था उन्होंने? 5000 इंटू कितने रुपए का फाइनल कॉल है? 3, तो कितने रुपए नहीं दिया कंपनी को उसने? 15,000। और जो कंपनी को दे दिया तो वो क्या बन जाएगा? टू शेयर forfeited अकाउंट। कितने अमाउंट है? 5000 इंटू 7, कितना आ गया? 35,000। और नरेशन कोई रॉकेट साइंस नहीं है, being share forfeited, that's it. ये समझ में आया 35,000 कैसे आया? उसने कितना पैसा दिया? एप्लीकेशन का दिया, अलॉटमेंट का दिया। जो कंपनी पे आ गया वो क्या बन गया? forfeited. और जो कंपनी पे नहीं आया वो क्या बन गया? Call in arrear. अगर आपने यहाँ कॉल्स इन एरियर का अकाउंट खोला होगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? To calls in arrear. समझ में आ गई बात ये वाली? तो जब कॉल्स इन एरियर का अकाउंट खोलना है तो यहाँ पे कॉल्स इन एरियर लिखेंगे, और जब कॉल्स इन एरियर का अकाउंट नहीं खोलना है तो आप पूरी एंट्री से पास करेंगे। ठीक है, और यही क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। अगर यही क्वेश्चन हमारा प्रीमियम पे होता तो प्रीमियम वाला भी हम कर सकते थे, नॉर्मल क्वेश्चन था जो मैंने आपको एग्जाम्पल में समझाया, प्रीमियम मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और इसके बाद मैं जो कराऊंगा आपको री इशू वाली एंट्रियां कराऊंगा। ये वाली एंट्री जो थी forfeited वाली, ये आपको क्लियर हो गई। और नेक्स्ट पार्ट में हम जो कराएंगे वो शेयर forfeited के री इशू वाली एंट्रीज हम कराएंगे। और बेटा आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिए, और क्या कहते हैं मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं Baloni Sir Commerce Classes पे। और मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you very much, love you all.